हाई यॉल, कैसे आप सब उमीद करती हूँ, आप सब अच्छे होंगे तो आज का जो वीडियो है, वो बहुत ही रिक्वेस्टेट वीडियो है मुझे बहुत लोग उने कमेंट्स किया है, पूछा है कि आप अपनी बेबिस के लिए क्या प्रोड़क्स और इसेश्टेट करते हो, तो आप शेयर करो हमारे साथ तो मुझे भी बहुत मन था यह वीडियो बनाने का मैं चाहती थी मैं शेयर करूँ और आप लोग उनको बताऊं क्योंकि बहुत सारी new momies है, जिनको idea नहीं होता कि क्या खरीद कर रखना है पहले से क्या नहीं रखना है तो उमिद करती हूँ आपको यह video देखके बहुत सारी ideas मिल जाएंगे और आप prepare रहोगे बेबी कहानी से पहले आप सारी तैयारिया करके बैठ होगे तो बहुत आसान हो जाएगा आपके लिए तो मेरे पास जो products मैं यूज करती हूँ और जो essentials है मेरे पास सारी चीज़े मैं आपको दिखाऊंगी जो भी मैं बेबी के लिए यूज करती हूँ मैं भी शेयर करूँगी आपके साथ और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक भी डाल दूँगी तो आप लोगों को इसी होगा अगर आप चाहिए तो वहां से purchase भी कर सकते है तो मैं अब अभी का वीडियो शुरू करती हू देखिए और मैं के करके बताऊंगी आपको कि मैं क्या यूज करती हूँ तो पहले मैं स्टार्ट करती हूँ डाइपर से तो मैं तीन तरह का डाइपर यूज करती हूँ एक तो हगीज का है एक है टेदी का यह पहले भी मैंने दिखाया था आपको और एक है फाइन का तो सबसे जो अच्छा डाइपर मुझे लगता है वह हगिस मुझे बहुत अच्छा लगता यह बाइपर क्योंकि बहुत ही कमपर्टेबल एस बेइपर को और आज तक लिकेज वह अगिना कभी नहीं हुआ इसरे अब देखकर ही समझ सकते है बहुत ही soft और बहुत ही मतलब new born babies को ध्यान में रखके यह बनाया गया है बहुत ही अच्छा है यह quality इसकी तो मुझे बहुत पसंद है बट मैं इसे घर पर यूज नहीं करती क्योंकि यहां दुबे में यह बहुत साधा expensive है तो और बिन में 8-10 diapers चेंज करने पड़ते हैं तो ह हम यूज करते हैं fine का fine अच्छा है और उसके बाद टेडी है हगीस के बाद fine मैं recommend करूंगी यह fine कडाइपर इसी quality बेच्छी है बट हगीस जैसा नहीं है हगीस का quality देखिए देखकर ही समझ में आएक आपको और यह है टेडी का डाइपर तो मैंने तीनों डाइपर खोल के दिखाया आपको इसका इलास्टिक भी बहुत अच्छा है हगीस कहीं जो है न यह क्यूंकि दूसरे डाइपर में बेबी को थोड़ा राश हो जाता है साइड में लास्टिक की वज़ए से बट हगीस में कभी आसा नहीं होता तो मैं जब यह क्या बेटर है मेरे हिसाब से हान् जादा बेटर है तो मैं जाधा तर फाइन उसका करती हूं अभी मैं टेड़ी बूलेकर आहीं तो से युज ऱ्यां ने विज़यों कर लूंगी तो यह दो गया डैपर के बारे में बात बात करेंगे रैश क्रिम बहुत सारे में शर्या तो मैं आपको बता दूं, मैं यूस करती हूँ ये वाला रैश क्रीम, सूडो क्रीम है ये, ये बहुत अच्छा है, एक बार मीशु को हुआ था, रैश, उसके बाद से हमने ये इस्टार्ट किया, ये डॉक्टर रेकमेंडेरी है, डॉक्टर ने हमारा, जो मीशु की यह दोक्टर रेकमेंडेड है यह तो हो गया रैश क्ली अब मैं लोशन और वो बॉड़ी वॉच वगेडर क्या यूज करती हूं मैं वह आपको दिखा देती हूं यह है प्लिंजिंग जेल मुस्टेला का क्योंकि मैंने यह देखा था वहां पर हॉस्पिटल में बच्चे को जब बात दे रहते हैं जब अलीजा को नहलाया जा रहा था तो यह उस किया था उन लोगों ने तो फिर मैंने डॉक्टर से पूछा क्या सेफ है इसे यूज करना त तो नीबन बेवी के स्किन में बहुत पतला होता है उनका स्किन तो डिलिकेट होता है शाइन इसलिए ड्राइनिस तो होता है हलका सा तो यह है और मैं फेस पे नहीं लगाती सिफ बॉड़ी पे और हेर पे लगाती हूं फेस तो मैं सिफ प्लेन पानी से इसका वाश करती हू मतलब पोज़ देती हूं और ये रोशन बहुत अच्छा है लेकिन ये बहुत अच्छा है अगर आप इक आऊ मैं तो दीन छोड़कर जब मैं लाती हूं तभी मैं यूज़ करती हूं यूज़न वड़ना में यूज़न नहीं करती बहुत अच्छा है यह हगिस में चो water content होता है ने टिशू में ज़ाधे है इसमें comparing to other wet wipes इसमें ज़ाध साधे water content होता है wipes का यह बहुत अच्छी चीजे और यह भी मैं use करती हू21 तो मुझे dist plan विला था मेरे हजबन के फ्रेंड ने दिया था और हगीस और यह जो है ना दुना के रहे यह प्रड़क का नाम यह भी अच्छा है और बहुत सारा मुने गिफ्ट दिया है तो मैं यह भी उस कर लूँगी बट जब मुझे पर्चेस करना होगा तो हगीस ही बैस्ट है मैं आप को रेकमेंड करूंगे हगीस का वेट वाइब बहुत अच्छा है अच्छा मैं डिटरजेंट कौन सा यूज करती हूँ बेबी के कपड़े दूने के लिए मैं वह भी आपको दिखा देती हूँ तो मैं यह वाला डिटरजेंट यूज करती हूँ परसिल बहुत अच्छा है यह यह वाला डिटरजेंट यूज करती हूँ क्योंकि जो नॉमल डिटरजेंट होता है में निकलता भी नहीं होगा वाश के बाद भी तो इच इंग वगेरा हो सकता है तो बहुत अन्कमफरेटेबल हो जाता है निव बेबिस के लिए और चोटे बच्चे तो बता भी नी सकत तो यह मुझे लगता है ठीक है और इसी कुछमू भी बहुत अच्छी है इसमें आमंड मिल्क हो गया रहे देखिए तो यह हो गया और मैं थर्मोमीटर भी मैं यह वाला यूज करती हूँ यह ऐसा वाला है जो डारेक्ट ऐसा अभी अभी कोविट के डाप में आपने देख कि अधर आख डिशम् nueva लूज को गलर भी आता है कालर भी आता है प्रिसमी लिक कर भी आता है भी क्योंकि वह एजी हो थे होटा इस्वोटे प्रेशत कर ने लगता है जो ट्री मैं लागता है जो यह तो इसे रिट करने टाउमल तो बच्चे में अशन में विल्टे रहते है तो यह एच्छा है, तो यह अच्छा है, तो यह मेरा तेमपरेचर रएट कर लाइनी 36.2 है मेरा तेमपरेचर फिलाल। और यह तृष्टर क का है हाँ यह तो हो गया थमोमीटर और और कुछ मसलिन फ्लोथ मैं यूज करती हूँ वो मैं दिखा दू आपको यह मसलिन फ्लोथ मैंने मंगाया ऑनलाइन यह मैंने कुछ दिन पहले ही मंगाया है त्यूंकि जब अलिजा होई थी तो विंटर का टाइम था तो मैं मोटे वाले जो ब्लैंकेट्स होते हैं वो सब और इस तरह यह ब्लैंकेट्स मैं उसकरती थी अभी लेकिन विंटर समर आ गया है तो यह सब में गर्मी होती है उसे यह सारे में यूज करती थी उसे लपेटने के लिए स्वैडल ब्लैंकेट्स है और कुछ नॉर्मल ऐसी उपर से कवर करने के लिए बेबी को और ऐसा कॉछ कॉटन ब्लैंकेट्स भी है पतले वाले और अभी थोड़ी गर्मी जादा बढ़ रही है तो उसे पसीना बहुत आता है बेबी को बहुत जादा पसीना चूट रहा है तो मैंने यह मंगाया है उनलाइं यह मसलिं फ्लोज थे मैंने मंगाया था तीन का एक सेट आया था और यह मैंने उनलाइं मंग आया है वह बगुत अच्छय फापरिक है इसका बेगा सॉफ्ट है मैं इसे इसे स्वाड़ करते हूं अलिगा को तो कंफरटेबल सोथी आराम स बाइस बीडेर कर सकते हैं विक प्षेंजिंग शीट है तो मुझे वॉस्पिटल से मिला था बहुत काम हा रहा है मुझे डाइपयर चेंज करते वक्त», इसे बेबी को आद रहे से बीच में लेट आ दो अब डाइपर वगरा चेंज कर सकते हूं और कुछ डिस्पोजिबल शीट्स भी है मेरे पास यह है तो मुझे हमार स्कुटीज से मिला था यह भी तो कुछ तो मैंने उसकर के फेक दिया है कुछ ऐसा है भी भी तो यह सब अभी में चेल रहा है जो मुझे आपको से मिला था और एक बल्प सिरिंच कभी-कभी नोज में उसका म्यूकस वगेरा जम जाता है तो निकालनी के लिए काम आता है और यह उसका बिटमिन दी जबाद से डॉक्टर ने बोला था स्टार्ट करने के लिए तो हमने स्टार्ट कर दिया है और वो कभी-कभी पेटमें बहुत दर्द होता है उसका गैस वगेरा हो जाता है तो बहुत परिशानी होती है उसे तो हम यह यूज उसकरते है और इसका टेस्ट उसे बिल्कुल नहीं पसन बहुत रोती है वो इसे पीना ही नहीं चाहती है बट पीते ही रिलीफ मिल जाता है उसे और यहाँ पे बेबी का निल कटर और यह साथ में किट आया था इसका निल कटर का ऐसा यह सेट आया था तो मुझे तो अभी भी डर लगता है उसका निल कट करने में तो मैं काट नहीं पाती उसके पापा ही काटते है और यह कुछ wash clothes है कभी मैं उसे sponge बात देती हु न तो इससे मैं उसे बहुत soft है कपड़ा बहुत अच्छा है और यह भी मुझे वास्पिटल से भी मिला था तो अभी भी चल रहा है और दो है बातरूम में मैंने यूज किया है तो अंदर रखा हुआ है तो यह हो गया और ब अच्छा इस तरह कपड़ा है और कुछ गंदे है और यह है रॉंपस है और पीछे स्लिप सूट्स है यह सारे अगर आपके न्यूबॉर्न बेबी जए तो अगर आप एक्सपेक्टिंग मदर हो तो आपको यह वीडियो बहुत काम आने वाला है तो आपको प्रिपेर करके रखना है सारा चीज यह सारे चीज बहुत काम आने वाले है क्योंकि यह सब मतलब जरुरत की चीज़े हैं जो आपको काम आने वाली है और कुछ मीटेंस सॉक्स वगेरा है यहाँ पर कुछ कैप्स बीप्स दूद पिलाते वक्त ऐसा अभी जादा जरुवत नहीं पड़ती मुझे इसकी यूंकि जब बेबी सोड़ी बड़ी हो जाएगी जब फीट करना मैं शुरू करूंगी उसे स्पून से तब मुझे काम आएगा बर मुझे अच्छा नगा तो मैंने यह ले लिया एक और बूटी वगयरा भार जाने के लिए तो बस अब था और मैं बेबी के लिए यह वाला गदा यूज करती हूं यह मैंने पहले भी दिखाया आपको जम मैं पर्चेज मैंने किया था नया तब मैंने दिखाया था तो यह काफी अच्छा है इक अमफर्टेबल नीचे अगर पाई चैन्स लिकेज वगयरा हो गया डाइपर में तो और साथ में बॉल्स्टर पिलोज है दो और मैं यह वाला पिलो यूज करती हूं यह मैंने बेबी शॉप से लिया था जुनियर्स का है यह काफी अच्छा है बट वो रहती नहीं पिलो में नीचे उतर ज देखिए इसका यह ऐसा प्रेस करने से ओन हो जाता है इसमें स्पीड बटन है आप सेट कर सकते हो कितना फास्ट चाहिए स्लो चाहिए देखिए वन में इतना स्लो है अगर मैं 3 कर दो तो बहुत फास्ट हो जाएगा एक अच्छा है और इसमें आप म्यूजिक भी स्लेक्ट कर सकते हो यहां पर म्यूजिक को ऑप्षिन है और म्यूजिक का भी लो हाई फॉंसर यहां पर और डिड्यूस भी क्या जा सकता है तो टाइमर भी सेट कर सकते हो आपको कितने टाइम तर चाहिए आपको पर आटोमेटिक बंद हो जाता है तो काफी अच्छा है यह और काफी रिलाक्स करती है मज़ा आता है उसे स्विंग में यहाँ पर कभी जाग भी रही होती है न तो मै यहाँ पर कलरफुल दो टॉइस दिया गिया है इस तरह से यह भी अच्छा लगता है और बेबी काफी इंज्वाइ करती है इसमें बहुत मज़ा आता है उसे और यह है बेबी का कार सीट काफी कमफर्टेबल है यह और हम इसे ऐसा क्या आरिंग कोट भी यूज कर सकते हैं मतलब बेबी को लिटा कर हम इसमें ऐसा हैंडल अधेस्टिबल हो जाता है तो मैसा उठा कर उसे ले जाते हैं आपने देखा होगा मेरे वीडियो में और ऐसा रॉकर भी आप यूज कर सकते हैं आसा रॉक होता है यह तो थ्री इन वन है यह भी काफी अच्छा है मैंने पहले भी दिखाया आपको जब मैंने अन्बॉक्स किया था जब मैंने लेकर आई थी तो बस यही सब है और मुझसे किसी ने पूछा है कि बेबी के लिए स्विंग सेफ है क्या मतलब कमफर्टेबल होता है क्या तो मैं जो स्विंग उसकरती हुआ तो उससे कोई प्रॉब्लम नहीं होता और शुछा है कि अलीजा प्रेस्ट पर है या फिर आप उसे पामुला फिट कर रहे हो तो मैं आपको बता दू कि वह जब जॉन्लीस हुआ था ना तभी मैंने तीन दिन उसे पामुला दिया था उसके बाद से वह एक्स्क्लिस मैं इसे ब्रेस्ट्रीट करती हूँ और जॉंडिस होने के वजए से मैं इसे फार्मूला दिया था क्योंकि डॉक्तर ने मुझे बोला था कि जितना जादा वह पॉटी पिशाप करें कि उतना जल्दी उसका उसके बॉड़ी से जॉंडिस होगा निकल जाएगा तो उस टाइम मेरा प्रॉब्लम यह था कि मेरा मिल्क इतना जादा होता था मिल्क फ्लो इतना जादा था कि वह काफी चोटी थी न्यूबॉन थी तो हैंडल नहीं कर पाती थी और कभी इसे खासी आ जाती थी चोख हो जाती थी तो फिर मुझे उसे एक्सप्रेस करके देना पड़ता था वहां पे तो बड़े-बड़े मशीन्स थै मिल्क에서 करने कि लिए तो वहां पे उन्होंने मुझे डॉक्टर मुझे लाकर लिका था तो वह मुझे उसकर थी पाफी बड़ा सा मशीन था बट जब जल्दी-ज़ल्दी एक्सप्रेस हो जाता था उसमें मट जब में घर आयी न हो जाता है problem हो जाती है उसे तो express करके देना थोड़ा बेटर लगता है तब मैं ऐसे ही तो इसको अब आदेती नहीं है सिधा सर रखने के जब सोती है ना complete deep sleep में जाती है तो मैं रात में सिर्फ ऐसा रख देती हूं कि इसको हैविट हो गया फर्स्ट वन मंथ हम साइड बाइस रखते थे डॉक्टर ने बोला था आपको पता होगा अगर आप मुझे फॉलो करते हो तो सफ़्स वन मंन डोक्टर ने बोला था इसा रखने के लिए वह वहम इसा रखते थे ते तो आप इसको हो गई है यह तो लेफ रखेगी या तो राइट रखेगी और तो इसको अuff Daarासटों कि वर्टिकल कर तो एक से वेलैए मिलती है वह वह वार्बाश होगी है वहजग मिचho बदमाशा करते हो हैं मिचह इसे बात करें मिचह ने बलेव को हैं यह Allurar को I आहिए I will निश्कम संबे संब आप सर सीधा क्यों Dashy SD रर्गतेड वह सब उठा है संब पुछता हैALK क्या रगते हो अप सेंसे सीधा क्यों निख दर जाते हो गुम्ते हो सर्कल सर्कल इना बदमाशी शुरू हो गया ना मिश्यु और हैजिंए बोलो है मुश्यु हाह जो कि नहीं दो हो इसे कि दो हो देखो कर दो ही यह को है कि इसले और है जाओ इसले कि आज़ते है कौन है ये ये बच्छा कौन है हाँ क्या बोली कौन है कुछ तो बोलना चाह रही है बोलो I am Aliza I am Aliza I am Aliza पैर इस तरफ रखो उस तरफ पैर नहीं रखते इस तरफ रखो पैर को अभी ठीक है साधे समान मुझे समीट के वापस अंदर राखना है मैंने बाहर निकाला था आप लोगो दिखाने के लिए मिचु क्या क्या यूश करती है मिचु क्या यूश करती है क्या यूश करती है सब बता दिये हम शब को हाँ हाँ क्या हवा में स्वीमिंग प्लाइग फिलाइग हा एंभ insh कों मार रही हुआ ओonneको Евरी कुट को देख हुआ करने यह बेभी क कन्या आइ कौन एगे बेबी कैसे मार दिए मुझे कौन एगे बेबी हنञ कौन एगे था न्यूए दू कर दो पेठी मार रही है ओ भल बमा बैबी कुमार ही है एल बदमाश ओके गाइस तो अब फिर में शूट गई है उसे अब थोड़ा मुझे फीड वगएरा करना है डाइपर वगएरा में चेक कर लूगी तो फिर मुलकात होगी आपसे एक नई व्लॉग में एक नई कॉंटेंट के साथ तक अपना ख्याल रखें स्टेसे बबाई टेक केर